हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11 Prediction में। तो गाइस आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं इंग्लैंड वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो पांच मैचों की ओडीआई श्रृंखला स्टार्ट होने वाली है उसका पहला मुकाबला खेला जाएगा। इसके बारे में देखो, जॉस बटलर अनअवेलेबल है, मतलब खेलते हुए नहीं दिखेंगे। लंबे अरसे बाद यहाँ पे स्टीवन स्मिथ की वापसी हो रही है। इंग्लैंड वालों ने जो रूट को यहाँ पे ड्रॉप कर दिया है। आपको बताता चलूँ जो कि टी ट्वेंटी श्रृंखला थी एक एक से बराबरी हो गई और दोनों टीम ने यहाँ पे जो कप था उसको डिवाइड कर लिया, मतलब साझा कर लिया। लेकिन ओडीआई श्रृंखला कौन सी टीम यहाँ पे विन करने की प्रबल दावेदार रहने वाली है, कौन से खिलाड़ी आपको अपनी स्मॉल लीग की टीम में लेके चलना है, आपको कौन से खिलाड़ी ग्रैंड लीग की टीम में लेके चलना है, सीवीसी किसको करके चलना है, ए टू जेड सारे सवालों के जवाब मिलने वाले। लियम लिविंगस्टन आज टी ट्वेंटी I में नंबर एक ऑलराउंडर की उपलब्धि इन्होंने हासिल कर लिया है, जो कि आईसीसी का मैंने अभी कुछ देर पहले पोस्ट देखा था। तो बहुत अच्छे अच्छे डेटा आप लोगों के लिए वीडियो में लेकर आया हूं, तो बस वीडियो में बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इंग्लैंड की तरफ से बात करते हैं क्या कुछ पॉसिबल Playing 11 हो सकती है विथ रिसेंट फॉर्म। तो Will Jacks के साथ आप लोगों को फिल साल्ट ओपन करते हुए दिख जाएंगे। Will Jacks का ओडीआई फॉर्म देखिएगा, पिछले मैच में, मतलब जब भी कभी ये ओडीआई का पिछला मैच ये खेले होंगे, सत्रह रन बॉलिंग से तीन विकेट, तिहत्तर रन, छब्बीस रन, चौरानवे रन और मैक्सिमम ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि वर्ल्ड कप के बाद से सीधा अभी आप लोगों को लगभग एक साल बाद खेलते हुए दिखने वाले हैं। ठीक है, फिल साल्ट की बात करते हैं तो इनका एवरेज सा फॉर्म है। बाकी बेन डकट का फॉर्म देखिएगा, अभी हंड्रेड का टूर्नामेंट खत्म हुआ है, वहाँ पे इनका बहुत अच्छा परफॉर्मेंस था। लेकिन देखो हंड्रेड का टूर्नामेंट सौ गेंदों का था, यहाँ पे तीन सौ गेंदें रहने वाली है, तो देखना इंपॉर्टेंट होगा कि यहाँ पे ये क्या करके देते हैं। लेफ्ट हैंड बैटिंग करते हैं, डिसेंट सा फॉर्म है। हैरी ब्रुक की बात करते हैं तो इनका भी देखो अप अप एंड डाउन होते रहता है। बाकी हार्ड हिटर बैटर है, अगर टिक गए तो अच्छा खासा करके दे सकते हैं। अब जॉस बटलर के ना रहते हुए देखना पड़ेगा इनकी टीम क्या करती है। बाकी लियम लिविंगस्टन 45 रन जीरो विकेट, जब कभी भी आखिरी मैच खेले हों, इनका ओडीआई का परफॉर्मेंस आपके सामने लिखा है, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी, इनफैक्ट सीवीसी करके चल सकते हो। Jordan Cox right hand batting करते हैं, टी ट्वेंटीज़ का इनका डेटा मैंने लिखा है because आज तक इन्होंने कोई भी ओडीआई का मैच खेला नहीं है। ब्रेडन केस की बात करते हैं, इनका डेटा आपके सामने लिखा हुआ है। ये आप लोगों को देखो बैटिंग आने पे बैटिंग भी ठीक ठाक कर लेते हैं, प्लस बॉलिंग से विकेट टेकिंग एबिलिटी अच्छी खासी है। हाँ बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन एक एक विकेट निकाल रहे हैं। अब ओडीआई का फॉर्मेट है तो हो सकता है हम लोग एक विकेट के लिए इनको टीम में ना लिया जाए, लेकिन हाँ इंग्लैंड की टीम फर्स्ट बैट करे तो बॉलिंग मतलब बैटिंग से कंट्रीब्यूट करके दे सकते हैं। बाकी आदिल राशिद इंपॉर्टेंट खिलाड़ी, इनफैक्ट सेकंड बॉल में मस्ट पिक वाले खिलाड़ी। जोफ्रा आर्चर का फॉर्म देखना भाई, ज़बरदस्त इनका फॉर्म है। रीस टोपली का भी फॉर्म अच्छा खासा देखने को मिल रहा है। बाकी ऑली स्टोन का भी ठीक ठाक फॉर्म देखने को मिल रहा है। ठीक है, बाकी देखो सामने से बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया की जो टीम रहने वाली है, जैक फ्रेशर मगर क्योंकि आज तक इन्होंने भी कोई ओडीआई का मैच खेला नहीं है, टी ट्वेंटी का डाटा इनका है, ठीक ठाक तो नहीं कह सकते हैं, ठीक है फिर भी ठीक ठाक ही ये डाटा है। बाकी ट्रेविस हेड भाई जो एक रन है ना, ये आज भी चुभता है, एक साल होने वाले 19 नवंबर को ये इंडिया के ही अगेंस्ट इन, इनका नॉक आया था और ये वर्ल्ड कप छीन कर लेकर चले गए थे ऑस्ट्रेलिया। इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, ज़बरदस्त खिलाड़ी हैं, पार्ट टाइम बॉलिंग भी करके दे सकते हैं ओडीआई श्रृंखला में। Steven Smith after a long time ये आप लोगों को क्रिकेट में कम करते हुए दिख जाएंगे। भाई बहुत लंबे वक्त से ये इंटरनेशनल टीम से बाहर चल रहे हैं। हम लोग फैब फोर फैब फोर करते थे ना, यहाँ पे भाई मतलब फैब फोर का आखिरी पड़ाव चल रहा है, आने वाले हो सकता है दो तीन सालों में ये लोग संन्यास ले लें। बाकी खेलते हुए देखना है इनको, बहुत खूबसूरत खिलाड़ी हैं, टेक्निक स्ट्रॉन्ग इनकी, ठीक है। मिचेल मार्श की बात करते हैं तो बैटिंग बॉलिंग दोनों करके दे सकते हैं। ओडीआई का मैच है, एक मैच में देखो एक सौ सतहत्तर रन, एक सौ सतहत्तर रन गजब की पारी। और I think ये वार्नर के साथ इन्होंने अगेंस्ट बांग्लादेश वर्ल्ड कप में खेला था, जहां तक मुझे याद आ रहा है। बाकी मार्नस लबुशान की बात करते हैं तो ओडीआई फॉर्मेट के हिसाब से ये भी इंपॉर्टेंट है। मैक्सवेल की दो सौ एक रन वाली, या फिर कह सकते हो कई बार तो याद आता है कि अगर अफगानिस्तान का वो खिलाड़ी कैच नहीं छोड़ा होता तो हो सकता ऑस्ट्रेलिया उस दिन जीती ना होती, अफगानिस्तान की टीम सामने आती इंडिया के, ऑस्ट्रेलिया उस दिन यहाँ सामने नहीं आती तो क्या मालूम वर्ल्ड कप अपने पास रहता। तो वो सब खैर अब बातें बीती बातें हैं। एलेक्स कैरी की बात करते हैं तो उतना अच्छा फॉर्म देखने को नहीं मिल रहा है, अगर एक निन्यानवे रन वाली पारी छोड़ दी जाए तो। बाकी सीन एबॉट आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों करके दे सकते हैं, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी अगर खेलते हैं तो। मिचेल स्टार्क मस्ट पिक वाले खिलाड़ी हैं, एडम जंपा इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, जॉस हेजलवुड इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। वैसे देखो दोनों टीमों की तरफ से अभी भी बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं और हम लोग सिर्फ टीम में ग्यारह खिलाड़ी ले सकते हैं। तो कौन से खिलाड़ी लेना है, उम्मीद है कि अभी तक अगर आप लोग वीडियो में बने हो तो आपका काफ़ी डाउट क्लियर हो चुका होगा। बाकी जो भी खिलाड़ी बेंच पे हैं, जैसे टर्नर सामने से जॉन टर्नर अगर खेलेंगे तो ध्यान रखना, जैकब बेथल मिडल ऑर्डर के one of the best batter हैं, Aaron Hardie, Cooper Connolly, Cameron Green, Matthew Short, इन सब का ध्यान रखना, जॉस इंग्लिश वगैरह का ध्यान रखना। Match detail first international ODI one day श्रृंखला खेला जाएगा उन्नीस सितंबर पाँच बजे आप लोगों को शाम को ये मैच खेला जाएगा। एएम लिखा हुआ है, ये पीएम मतलब शाम को पाँच बजे मैच खेला जाएगा। ट्रेंट ब्रिज नॉटिंघम का ग्राउंड रहने वाला है, जो कि बैटिंग विकेट रहने वाली है, खास तौर पे जो तेज गति के बॉलर्स हैं इंपॉर्टेंट है। बारिश के किसी भी प्रकार के कोई चांसेस नहीं है, उम्मीद है आप लोगों को पूरा अच्छे से मुकाबला होता हुआ दिख जाए। एवरेज स्कोर की बात की जाए तो दो सौ उन्नीस रन है, तो उस हिसाब से देखो उतनी बेहतर बैटिंग विकेट हम लोग नहीं मान के चल सकते हैं। न्यूट्रल विकेट मानना, क्योंकि तीन सौ गेंदों में अगर दो सौ उन्नीस बन रहा है तो फिर पूरी तरीके से बैटिंग विकेट नहीं कह सकते हैं। बहत्तर विकेटें गिरी हैं, इक्यावन विकेट तेज गति के बॉलर्स और यहाँ पे इक्कीस विकेट स्पिन बॉलर्स ने निकाला है। इंग्लैंड की ज़मीन है, वैसे भी आपको मालूम है भाई स्टार्टिंग में ही गेंद वगैरह बहुत स्विंग करती है, तो तेज गति के बॉलर्स मस्ट पिक वाले यहाँ से चॉइस रहने वाले हैं। नीचे आते हैं वेन्यू पे, देखो कुछ टॉप परफॉर्मर खिलाड़ी की बात करते हैं। Will Jacks एक मैच खेले हैं, चौरानवे रन किए हैं इस वेन्यू पे।
एवरेज है इनका। जॉस बटलर तो अवेलेबल नहीं है, पाँच मैच में इक्यावन ऑन एन एवरेज रन इस वेन्यू पे करते हैं। ट्रेविस हेड एक मैच में इक्यावन इनका भी है। मिचेल स्टार्क दो मैच में two three point five wicket average इस वेन्यू पे निकालते हैं। मैथ्यू पॉट्स दो मैच में two point five wicket, Josh Hull एक मैच में दो एवरेज विकेट। अच्छा देखो यहाँ से काफ़ी डाउट आपका वेन्यू को लेकर क्लियर होने वाला है। जो रिसेंटली मैचेस खेले गए हैं, देखो इंग्लैंड की टीम तीन सौ चौंतीस करती है, आयरलैंड की टीम इसको चेज नहीं कर पाती है, मात्र दो सौ छियासी करती है, ऑल आउट हो जाती है। दस wicket pacer, सात विकेट स्पिनर। ऑस्ट्रेलिया की टीम तीन सौ अट्ठारह करती है। भाई बांग्लादेश की टीम यहाँ देखिएगा तीन सौ तैंतीस रन दिखा रहा है। भाई देखो दोस्तों यहाँ पे मैं कंफर्म करने आ गया कि यार देखो ऑस्ट्रेलिया की टीम तीन सौ इक्यासी करती है, ठीक है, वहाँ पे थोड़ा सा उल्टा डेटा है और ये वर्ल्ड कप 20 जून 2019 का डेटा है, ठीक है। बांग्लादेश की टीम 333 करती है। फिर एक और मैच वर्ल्ड कप का ही है, ऑस्ट्रेलिया की टीम दो सौ अट्ठासी करती है, वेस्ट इंडीज़ की टीम दो सौ तिहत्तर करती है, नौ विकेट गिराती है अपने। यहाँ पे तीन सौ इक्यासी को बाई मिस्टेक तीन सौ अठारह मैंने लिख दिया था। हाँ विकेट देख लो, सात विकेट पेसर, चार विकेट स्पिनर, यहाँ पे भाई सत्रह विकेट पेसर, मात्र एक विकेट स्पिनर। पाक की टीम तीन सौ अड़तालीस करती है, इंग्लैंड की टीम तीन सौ उनतालीस करती है, दस विकेट पेसर, सात विकेट स्पिनर। तो कहने का सेंस यह है, वैसे रिसेंटली बहुत पहले मैचेस खेले गए हैं, वर्ल्ड कप 2019 का डेटा बता रहा हूँ, लगभग पाँच साढ़े पाँच साल पहले का, ठीक है। तो वहाँ पे तो 300 का आंकड़ा इजीली बना है, तो अगर इसके हिसाब से देखा जाए तो आप लोगों को 280 से लेकर 320 के समथिंग स्कोरिंग होने वाली है, क्योंकि दोनों टीमों के पास वैसे बैटिंग है अच्छी, ठीक है। और विकेट की बात की जाए तो 70 परसेंट जो विकेटें हैं वो तेज गति के बॉलर्स ही निकालेंगे। बाकी देखो telegram चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, ज्वाइन कर लेना, क्योंकि टॉस के बाद की जो भी अपडेट आएगी आप लोगों को वहीं पे पता चल पाएगा। बाकी हाँ Whatsapp चैनल को भी जरूर ज्वाइन कर लेना। देखो जो स्टैट्स काफ़ी मैटर करेंगे हेड टू हेड में, जब टॉप परफॉर्मर खिलाड़ी जब दोनों टीम आपस में खेलती है। मिचेल मार्श अट्ठारह मैच में पाँच सौ चौंसठ रन पैंतीस की औसत है। ट्रेविस हेड चौदह मैच में छः सौ छियालीस रन लगभग पचास की औसत है। Steven Smith one of the best and experience खिलाड़ी, चौंतीस मैच में ग्यारह सौ से अधिक रन अड़तीस की औसत है। सीवीसी के प्रबल दावेदार खिलाड़ी। लबुशान सात मैच में दो सौ तीस रन चालीस की औसत है। जंपा बारह मैच में छब्बीस विकेट, ऑन ऑन एवरेज दो विकेट आपको निकालते हुए दिख जाएंगे। मिचेल स्टार्क बाईस में अड़तीस विकेट, जोफ्रा आर्चर पाँच में दस विकेट, आदिल राशिद छब्बीस में सैंतालीस विकेट। तो ये कुछ टॉप परफॉर्मर खिलाड़ी होते हैं। तो अगर आप अपनी स्मॉल लीग की टीम बना रहे हो ना तो बहुत सारा डाउट तो आपको यहीं से क्लियर हो जाएगा। अगर आप स्मॉल लीग की टीम बना रहे हो तो ये जितने खिलाड़ियों का नाम है ना, ये आप अपनी स्मॉल लीग की टीम में ज़रूर कंसिडर कर लेना। बाकी देखो प्लेयर्स बैटल की बात करते हैं, ग्रैंड लीग में अप्लाई जरूर करना। फिल साल्ट हेजलवुड से एक बार फंसे हैं, कैरी को आदिल राशिद ने तीन बार, जोफ्रा आर्चर ने दो बार। कैरी और आदिल राशिद का मिडिल ऑर्डर में आप लोगों को बैटल देखने को मिल जाएगा। स्टीवन स्मिथ आदिल राशिद से तीन बार, ओली स्टोन से एक बार। बाकी सामने से मिचेल मार्श देखिएगा, ओली स्टोन से एक बार, जोफ्रा आर्चर से एक बार, मैक्सवेल एक बार फंसे हैं आर्चर से, आदिल राशिद से भी एक बार फंसे हैं। तो इस तरह आप लोग चाहो तो देख सकते हो। रिसेंटली जब ये दोनों टीम आपस में खेलती है तो कुछ टॉप परफॉर्मर खिलाड़ी हम लोग यहाँ से निकालेंगे। ऑस्ट्रेलिया की टीम दो सौ छियासी करती है, इंग्लैंड की टीम दो सौ तिरपन करती है।
मैच को विन नहीं कर पाती, ऑस्ट्रेलिया की टीम मैच को डिफेंड करती है। स्मिथ के चौवालीस रन, लबुशान के इकहत्तर रन, ग्रीन के सैंतालीस रन, स्टोइनिस के पैंतीस रन एक विकेट, जंपा के उनतीस रन तीन विकेट, हेजलवुड के दो विकेट, आदिल राशिद के दो, दो विकेट, लियम लिविंगस्टन के एक विकेट। यहाँ पे अगेन देखो ऑस्ट्रेलिया की टीम डोमिनेट करती है, मैच को विन करती है। ट्रेविस हेड के एक सौ बावन रन, भाई स्मिथ के इक्कीस रन, मिचेल मार्श के तीस रन, सीना बोर्ड के दो विकेट, जंपा के चार विकेट, ओली स्टोन के चार विकेट। और जंपा के ऊपर में भी रन है भाई, उनतीस रन तीन विकेट है, ठीक है। आ, नीचे देखो स्टीवन स्मिथ के चौरानवे रन, ये भी मैच अगेन ऑस्ट्रेलिया की टीम डोमिनेट करती है। लाबुशान का भी नाम रिपीट हो रहा है, मिचेल मार्श का भी नाम रिपीट हो रहा है, जंपा इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। फिर देखो आदिल राशिद सामने से तीन विकेट के साथ, फिल साल्ट तेईस रनों के साथ है। यहाँ पे देखिएगा अगेन ऑस्ट्रेलिया की टीम मैच को विन करती है, तो ऑस्ट्रेलिया की टीम डोमिनेट पूरी तरीके से हावी है इंग्लैंड पे पिछले कुछ मैचों में। अगेन देखो ट्रेविस हेड उनहत्तर के साथ है, Steven Smith अस्सी not out. Adam Zampa भाई नहीं समझ आए तो इनको वीसी कर देना, जितने भी मैचेस खेले गए हैं इनका नाम कंटिन्यूसली हर मैच में रिपीट हुआ है। अब देखो ऑस्ट्रेलिया की टीम विश्व विजेता टीम है और I think पहली दफ़ा ये ओडीआई का मैच खेल रही है, जहां तक मुझे याद आ रहा है वर्ल्ड कप के बाद, ठीक है। तो रिसेंट फॉर्म है, बहुत पहले का, पिछले साल का ही है। स्मॉल लीग में safe captain vice captain Travis Head, Glenn Maxwell, Liam Livingstone, Matthew Short. Grand league में Smith, Mitchell Marsh, Will Jacks, Cameron Green और आप लोग इसमें इंक्लूड कर लेना नाम एडम जंपा का। बाकी चलो देखते हैं आज के मैच से रिलेटेड हमारी क्या कुछ फैंटेसी टीम बनकर रेडी हो रही है। तो दोस्तों बात करते हैं विकेट कीपर सेक्शन से। उम्मीद है कि वीडियो आप लोग देखकर यहाँ प्यार होगे, तभी जो चीज़ें मैं बताऊंगा समझाऊंगा अच्छे से रिलेट कर पाओगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल देखो वीडियो को फुल वॉच कर लेना। बाकी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जैसे मैंने कहा telegram चैनल का लिंक है, ज्वाइन कर लेना। लिंक वर्क ना करे तो सिंपली से Cric2580 अगर आप चाहो तो लिख करके सर्च करके आ सकते हो, क्योंकि देखो आफ्टर टॉस जो भी फाइनल टीम फाइनल अपडेट आएगा मैं सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को अपने telegram पे ही अपडेट कर पाऊंगा मेरे दोस्त, तो प्लीज़ यहाँ पे आप लोग ज़रूर आ जाइएगा। तो स्टार्ट करते हैं देखो विकेट कीपर सेक्शन। अच्छा उससे पहले देखो ये जो आठ कॉमन खिलाड़ी हैं ना, ये तो आप अपने टीम में हंड्रेड परसेंट ट्राई कर लेना। जो मैंने आप लोगों को यहाँ से बताया है ये आठ कॉमन खिलाड़ी स्मॉल लीग की टीम बना रहे हो तो भाई इनके ऊपर आप लोगों को किसी भी प्रकार से कोई रिस्क लेना नहीं है। हाँ विकेट कीपर में देखो फिल साल्ट इंग्लिश दोनों का विकल्प है, ओडीआई का मैच है, दोनों की बैटिंग भी आने वाली है, जिसको लेने का मन करे उसको ले लेना। मैं फिलहाल इंग्लिश के साथ जा रहा हूँ क्योंकि देखो स्टार्टिंग में फिल साल्ट बैटिंग करेंगे, हो सकता है ये स्टार्टिंग में फंस सकते हैं। अगर इंग्लिश नहीं खेलेंगे कैरी खेलेंगे तो ये भी मिडिल ऑर्डर में खेलेंगे। तो मेरा मानना यह है कि मिडिल ऑर्डर का कोई विकेट कीपर लेना वो ज़्यादा बेहतर विकल्प हो सकता है, ठीक है। बाकी बैटिंग सेक्शन से ट्रेविस हेड, स्मिथ ये कॉमन खिलाड़ी हैं। बाकी देखो as a differential Mitchell Marsh और लबुशान इंपॉर्टेंट है। वैसे देखोगे तो 20% से भी कम लोग इनको अपनी टीम में ट्राई कर रहे हैं। भाई गेम चेंजर ये दोनों खिलाड़ी हैं, दोनों का ध्यान रखना। स्मॉल लीग में तो कतई ड्रॉप मत करना। विकल्प देखो बेन डकेट, हैरी ब्रुक का, अगर आप चाहो तो अपनी टीम में इनको जगह दे सकते हो।
बाकी ऑलराउंडर सेक्शन से मैक्सवेल, लियम लिविंगस्टन, इन दोनों को लेके चलूंगा, इंपॉर्टेंट मेरे ख्याल से रहेंगे, दोनों इंपॉर्टेंट है भाई, ड्रॉप करने का कोई सीन नहीं है। मैथ्यू शॉर्ट खेलेंगे तो इंपॉर्टेंट, ग्रीन खेलेंगे तो important, Will Jacks must pick वाले खिलाड़ी हैं बिकॉज यहाँ पे बॉलिंग भी कर सकते हैं। अब Will Jacks को लेना है तो आप लोगों को सेक्रीफाइस करना पड़ेगा कि यहाँ पे बैटर में दुनिया लबुशान और मार्श को ड्रॉप कर रही है, मैं नहीं करूँगा। बाकी देखो बॉलिंग से ये जो चार बॉलर हैं, कॉमन बॉलर हैं, इनको ड्रॉप नहीं करना है क्योंकि ये जब जब दोनों टीम आपस में भिड़ी हैं इन्होंने परफॉर्मेंस किया है, ठीक है। Sean Abbott as a differential चाहो तो ले सकते हो, मात्र तेईस परसेंट लोग ले जा रहे हैं भाई। ये बैटिंग भी बहुत खतरनाक करता है ये खिलाड़ी, इसका ध्यान रखना। बेडन केस आप लोगों को इंपॉर्टेंट हो जाएगा, रिस टोपली पे थोड़ा सा ध्यान रखना। तो देखो दोनों टीमों की तरफ से ऐसे बहुत सारे खिलाड़ी हैं। अब देखो जो लोग वीडियो ध्यानपूर्वक देखे होंगे वो समझे होंगे, क्योंकि पिछले मैच में जो अफगानिस्तान और साउथ अफ्रीका का मैच खेला गया था, अल्लाह मोहम्मद गजनफार को मैंने कहा था, भाई ने निकाला तीन विकेट, ठीक है। और इसी प्रकार अगर आज की भी लोग वीडियो आप लोग देख रहे होगे, मैंने ऐसे खिलाड़ी वीडियो में बताए हैं, अगर आप लोगों ने विदाउट स्किप किए हुए वीडियो को वॉच किया होगा तो। कैप्टन मैक्सवेल करूंगा, वाइस कैप्टन लियम लिविंगस्टन करूंगा, बिकॉज दोनों तरह से पॉइंट देने की काबिलियत रखते हैं। दुनिया करेगी ट्रेविस हेड के साथ, आप भी कर सकते हो, वाइस कैप्टन जंपा को दे सकते हो। हर मैच में इनका नाम रिपीट हुआ है, तीन विकेट निकाल देंगे तो काम कर देंगे। बाकी telegram पे आप लोगों को बने रहना है, उम्मीद है कि अगर वीडियो स्किप करके देखे हो तो फुल वॉच जरूर कर लेना। बाकी कमेंट करके बताओ वीडियो कैसी लगी। तो मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।